नमस्ते, मैं कल्पना, rasoi sansar चैनल में आपका स्वागत है। Navratras आने वाले हैं तो हम माता रानी का फेवरेट suji ka halwa बनाएंगे। suji ka halwa बनाना बहुत ही आसान है, बस हमें ये पता नहीं होता कितनी मात्रा में चीनी, कितनी मात्रा में पानी डालें। तो आइए हम फिक्स नाप से suji ka halwa बनाते हैं। तो सबसे पहले हमने कढ़ाई चढ़ा दी है। मोटे तले की कढ़ाई लेनी है और उसमें हमें घी डालना है। हम जितनी suji ka halwa बना रहे हैं उसका हाफ घी डालेंगे। यह हमने छोटी वाली तीन चम्मच घी डाल दी है। इसमें घी अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद हमें इसमें सूजी डालनी है। हम दो कटोरी सूजी डाल रहे हैं, यानी सौ ग्राम सूजी ले ली है हमने। घी गर्म हो गया है, पहले इसको हल्का सा रोस्ट करके ये दूसरी कटोरी सूजी भी डाल लेंगे। बस हमें सूजी को गोल्डन ब्राउन होने तक सेकना है और इसे लगातार चलाते जाना है। इसे तले में लगने नहीं देना है और इसे लगातार चलाते जाएंगे। और गैस को हम मीडियम रखेंगे, फुल फ्लेम पे नहीं रखेंगे, वरना हमारी सूजी जल जाएगी। Navratras में सभी suji ka halwa बनाते हैं क्योंकि ये माता रानी का फेवरेट होता है और अक्सर इसी का भोग लगाते हैं। इसलिए आज हम suji ka halwa बना रहे हैं जो बिल्कुल फिक्स नाप से बनाएंगे, इसमें आपको कोई परेशानी नहीं होगी। तो देखिए सूजी का हल्का कलर बदल गया है और ये सिकने वाला है। इसे दो तीन मिनट तक और सेक लेंगे हम। और देखिए दो तीन मिनट सेकने के बाद ये कैसा दिख रहा है, ये देखिए इस तरीके का ही हमें सेकना है। इससे ज़्यादा सेकेंगे तो suji ka halwa है जो बिल्कुल ब्लैक हो जाएगा, जो बिल्कुल भी स्वादिष्ट नहीं होता। अब गैस को कम कर देंगे बिल्कुल और उसके बाद हम इसमें गर्म पानी डालेंगे। हमने जितनी सूजी ली थी उसका फोर गुना पानी अलग गर्म कर लिया था और इसमें हम अब पानी डाल रहे हैं। जब हम पानी डालेंगे तो गैस को बिल्कुल कम कर देंगे, क्योंकि गर्म पानी डालेंगे तब इसके छींटे आ सकते हैं और धीरे-धीरे फिर इसे हिलाएंगे। हमने जितना पानी गर्म किया था वो सारा पानी एक साथ डाल लेंगे। तो देखिए सूजी में बिल्कुल भी गांठें नहीं हैं और इसे हम आसानी से धीरे-धीरे हिला रहे हैं। ये सूजी है, ये पानी अधिक सोखती है तो हम इसे धीरे-धीरे हिलाते जाएंगे और देखना ये बिल्कुल पानी सोख लेगी। हमने दो कटोरी सूजी ली थी तो हम सवा कटोरी चीनी डाल रहे हैं। आप अगर कम मीठा खाना पसंद करते हैं तो कम चीनी डालें, नहीं तो इतनी चीनी बिल्कुल परफेक्ट होती है। चीनी डालने पर ये suji ka halwa बिल्कुल थोड़ा सा और गीला हो जाएगा, क्योंकि चीनी भी थोड़ी सी पानी छोड़ेगी और ये हलवा बिल्कुल यमी दिखने लगेगा। चीनी डालने के बाद इसे हम पाँच मिनट तक और पकाएंगे और उसमें हम मनपसंद कोई से भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, नारियल का बुरादा।
तीन से चार इलायची का पाउडर, एक चम्मच काजू की टुकड़ी, एक चम्मच किशमिश। बस अब हम इसे मिला लेंगे और इसे दो से तीन मिनट तक पकाएंगे और हमारा suji ka halwa बिल्कुल तैयार है माता रानी के भोग के लिए। अब इसमें हम डेढ़ चम्मच घी और डाल रहे हैं।
तो हमारा suji ka halwa तैयार है और आप भी इस तरीके से सूजी का हलवा बना सकते हैं। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो इसे Like और शेयर भी करें। तो फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। बाय।